ग्राम पंचायत भरौठीमाल के पोषक ग्राम गनपुरा में एस सी समुदाय के तिरानवे परिवार निवास करते हैं। यहां पर सन दो हज़ार उन्नीस बीस में इस गांव को आदर्श ग्राम घोषित किया गया है और आज तक रोड की समस्या हल नहीं हुई है, जबकि ग्राम पंचायत द्वारा पंच परमेश्वर योजना के तहत सी सी रोड निर्माण कराने का प्रावधान है। आइए जानते हैं समुदाय के लोगों से समस्या के बारे में। ये जो रोड की जो समस्या है ये कब से है?
लगभग यहाँ चौदह से पंद्रह साल से ज़्यादा से है।
आ, आपने इसकी कार्रवाई कब कब की है? जैसे पंचायत वगैरह में आप लोगों ने किया होगा।
सरपंच सचिव के से किए थे और यहाँ के लोग भी देखते हैं यहाँ की समस्या। कई लोग भी आए थे। एक बार दो अक्टूबर को दो अक्टूबर दो हज़ार अठारह में ओम प्रकाश ध्रुवे जी आए थे, उस समय पूर्व विधायक जी थे वो, तब भी दी गई थी। तो यहाँ पत्थर पत्थर डाल के बराबर कर दिया गया था।
क्या दिक्कत आ रही है रोड से?
अब परेशानी ये आ रही है कि गांव के लोगों को आने जाने में समस्या आ रही है, कीचड़ हो रहा है, पानी पूरे इसी साइड से बहते हैं, वर्षा की पानी पूरे।
सबसे ज़्यादा किन लोगों को परेशानी होती है इस रोड से?
स्कूली बच्चों, छोटे बच्चे आते हैं, उनको फिसलने की डर होती है और बुजुर्ग लोग आते हैं, क्योंकि की मार्केट है बगल से अपना, यहाँ से एक डेढ़ किलोमीटर है, तो कोई सामान लेने के लिए मतलब चौबीस घंटे आना जाना का बना रहता है। रात में दिन में कितना टाइम भी अपन आ जा सकते हैं। सरकारी वाहन सब कुछ भी आती है और मेन रोड है। और यहाँ
कभी इस रोड से आ, कोई हादसा हुआ या कुछ क्षति पहुंची है लोगों को?
हाँ पहुँची है बुजुर्ग लोगों को, बूढ़े लोगों को, बच्चों को स्कूल जाते टाइम फिसल के गिर जाते हैं, उनको यहीं से लौट के घर जाना पड़ जाता है। तो कई बार हमने उठाया भी है, क्योंकि के बाजू में ही रहते हैं, तो देखते हैं बच्चों की हालत।
जैसे ये मेन रोड है और मेन रोड से जहां छूटा हुआ है वहां तक कितने मीटर है भैया?
चार साढ़े चार सौ मीटर होगी मैम, लेकिन आज तक अभी कोई सुनवाई नहीं हो पा रही है और दो तीन सालों से चल रहा है। बीच में कोरोना लग गई थी इसलिए और रुका हुआ था।
आप क्या चाहते हैं?
हम बस यही चाहते हैं कि यहाँ की रोड बन जाए और लोगों को परेशानी से छुटकारा मिले।
हमारे गांव में रोड की समस्या है। यहाँ कीचड़ होता है, लड़के नहीं जा सकते स्कूल, अड़चन आती है, सियान आन सब कोई को अड़चन आवत है यहाँ आने जाने में।
आप क्या चाहती हैं?
यहाँ हमको रोड बनना चाहिए।
बाजार जाथन तो हमारे बाल बच्चे रोड नहीं बने, वहाँ कीचड़ है, वहाँ छिटल के गिर भी जाते हैं। सियान गमार बाल बच्चे सब लोग जाते हैं, आज तक हमारे रोड नहीं बन रही है।
आप क्या चाहते हैं?
हम ही रोड बनना चाहिए।
आज आप कहाँ जाने वाली हैं?
हम ही आज देने हैं आवेदन यहाँ ग्राम पंचायत में, ग्राम सभा में।
कितने बजे से है ग्राम सभा?
ग्यारह बजे से दो बजे तक।
जनपद सदस्य हैं सरोज बाई परस्ते और उन्हीं वीडियो से जुड़े हुए हैं, तो उन्हीं को पहले हमने बताया तो उनने बोला कि भाई उसको आवेदन देंगे तब माने होगा। तो हमारे ग्राम गनपुरा में बीस तारीख को ग्राम सभा लगा, उसमें बुलवाए भी सरोज बाई परस्ते को, वो आया और आके उसको माने उसी के सामने माने आवेदन दिए हैं। तो देखो कि उसका क्या कैसा होता है।
मुझे गांव के लोगों ने बुलाया, मैंने मीटिंग किया और प्रेरित किया कि इस बार रोड की मांग हेतु आवेदन दीजिए ग्राम सभा में और पावती लीजिए। लोगों के द्वारा ग्राम सभा में आवेदन किया गया और प्रस्तावित कराकर ग्राम सभा से पावती लिया गया है। मैं वीडियो देखने वाले दर्शकों से अपील करती हूं कि स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर कॉल या मैसेज करें ताकि इस समस्या का समाधान जल्दी से जल्दी हो सके। मैं Saroj Paraste, ग्राम गनपुरा, विकासखंड शहपुरा, जिला डिंडौरी, मध्यप्रदेश से IndiaUnheard के लिए।